तवे से जुड़ी होती है किस्मत, घर की महिलाएं किचन में तवे को ऐसे रखे, भूल कर भी ना करेगे गलतियां। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी, रसोई घर में उपयोग होने वाले तवे से कैसे जुड़ी होती है हमारी किस्मत, ग्रेणियां तवे को कहां रखे, तो जानते हैं तवे से जुड़ी कुछ पाते हैं। दोस्तों, रसोई को माता अनपूर्णा का इस्तान माना गया है। इसलिए बताया गया है कि रसोई में कभी भी कंदगी नहीं होनी चाहिए। भोजन बनाने के पश्याद, वहां साफ सफाई कर देनी चाहिए जिससे मान पूर्णा खुश रहे और आपके जीवन में कभी भी अनकी कमी ना हो। दोस्तों, रसोई घर में कभी भी कच्रा नहीं पहलाना चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी तो नराज होती ही है, साथ कि आपके जीवन में अनकी कमी भी हो जाती है। दोसोई घर में उपयोग होने वाला तवा राहु घ्रह का प्रतिनिदित करता है। इसलिए से गंदा रखने से राहु का बुरा प्रभाव आपके जीवन पर पढ़ जाता है। और जिन जातकों का राहु कमजोर होता है, उन किस तरह से तवे का इस्तमाल करते हैं, इसका सीधा सीधा असर आपके उपर होता है। अगर आप अपने घर में तवे को अच्छे से रखते हैं, तो आपके जीवन में धन और खुश्यां कभी भी कम नहीं होगी। आइए जानते हैं तवे से जुड़ी वास्तू टिप्सू खाना बनाते समय गरम तवे के उपर सबसे पहले नमक डाले। दो से तीन इंच की रोटी बनाकर ऐसी जगह पर रखें जिसे कोई जानवर खा सके। या यू कहें कि एक छोटी सी रोटी बनाकर गाय को दें इससे माता लक्ष्मी के गर्पा बनी रहती है, घर में बरकत रहत है, इसलिए रोटी बनाते समय हमेशा तवे को साफ रखें, इससे आपके पती की सेहत पर फर्क पड़ता है। तीसरा, कभी भी गरम तवे पर पानी नहीं डालना चाहिए। वास्तू के अनुसार, गरम तवे पर पानी डालने से जो छनकी आवाज आती है, वो घर में नकरा पानिया ले आता है, वास्तू के अनुसार, रोटी बनाने के बाद तवे को खाना बनाने की जगा पर बाई और रखना चाहिए। इसके साथ दोस्तों तवे का प्रयोग नहीं हो रहा तो तवे को एक ऐसी जगा पर रख दे, जहां किसी की नजर ना रखे। तो दोस्तों य रहती है।